सुप्रभात साथियों, Saraswati Career Point में आपका स्वागत है। उत्तराखंड सामान्य ज्ञान हमारा नया सीरीज उत्तराखंड एग्जाम ओरिएंटेड के हिसाब से जो भी क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, I hope कि आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, पढ़ने में इजी हो रहा होगा। कुछ त्रुटियां होंगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने प्रतिक्रिया दे सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ। आज का पाठ है उत्तराखंड के प्रमुख धार्मिक स्थल। चलिए शुरू करते हैं चार धाम से। सबसे पहले केदारनाथ। केदारनाथ धाम रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। यह देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। केदारनाथ धाम लगभग तीन हजार पाँच सौ इक्यासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। बद्रीनाथ धाम चमोली जिले में स्थित है। यह पंच, यह पंच बद्रियों में सबसे महत्वपूर्ण है। ठीक है, पंच बद्रियों में सबसे महत्वपूर्ण बद्री है। बद्रीनाथ धाम के कपाट मई के महीने में खुलते हैं और नवंबर के अंत तक बंद हो जाते हैं। यहाँ पर गर्म पानी का स्रोत है जिसे तप्त कुंड कहा जाता है। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है तीन हजार एक सौ तैंतीस मीटर। अगला है गंगोत्री। गंगोत्री धाम उत्तरकाशी जिले में स्थित है। यह लगभग तीन हजार अड़तालीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अगला यमुनोत्री। यमुनोत्री धाम उत्तरकाशी जिले में स्थित है और जो उत्तरकाशी से तीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह तीन हजार दो सौ तिरानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ये उत्तराखंड के चार धाम हो गए। अब आगे देखें कटारमल सूर्य मंदिर। कटारमल सूर्य मंदिर अल्मोड़ा से लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसका निर्माण राजा कटारमल द्वारा किया गया। यहाँ की मुख्य प्रतिमा सूर्य सूर्यदेव की है। ठीक है, यहाँ कुबेर, महिषासुर मर्दिनी, शिव, पार्वती, नरसिंह, लक्ष्मी नारायण आदि की मूर्तियां स्थित है। चितई गोलू मंदिर। चितई गोलू देवता मंदिर अल्मोड़ा से लगभग बारह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मनोकामना पूर्ण करने वाला यह मंदिर अत्यंत मान्यता प्राप्त है और इसे परमोच्च न्यायालय भी कहते हैं। ठीक है, जागेश्वर धाम उत्तराखंड। जागेश्वर धाम अल्मोड़ा से लगभग चालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह जटागंगा के किनारे स्थित है तथा यहाँ एक सौ चौबीस मंदिरों का समूह है। इन मंदिरों का निर्माण कत्यूरी राजा शालिवाहन देव द्वारा किया गया है। अगला है दूनागिरी। दूनागिरी मंदिर द्वाराहाट से लगभग पाँच किलोमीटर दूरी पर स्थित है। इसे मां शक्ति के इक्यावन उग्र पीठों में से एक माना जाता है। ठीक है, बागनाथ। बागनाथ मंदिर बागेश्वर जिले में गोमती और सरयू नदी के संगम पर स्थित है। बागनाथ मंदिर का निर्माण सन सोलह सौ दो में हुआ था। ठीक है, और इसी बागनाथ मंदिर के ही प्रांगण में आपका मकर संक्रांति को लगता है उत्तरायणी मेला बागेश्वर में। ठीक है, पाताल भुवनेश्वर पाताल भुवनेश्वर गंगोली हाट के पास स्थित है। यह मंदिर बहुत ही मान्यता प्राप्त है, ठीक, जो पिथौरागढ़ में पड़ता है। नंदा देवी नंदा देवी मंदिर अल्मोड़ा शहर में स्थित है। नैना देवी नैना देवी मंदिर नैनीताल में स्थित है। इस मंदिर का निर्माण अठारह में हुआ था, ठीक है। इसे दोबारा किया था क्योंकि 1880 में भूस्खलन में यह पूरी तरह से ध्वस्त हो गया था। तुंगनाथ तुंगनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग ज़िले में यह 3750 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह उत्तराखंड का सबसे ऊंचाई स्थान पर स्थित मंदिर है, ठीक। हाट कालिका हाट कालिका मंदिर गंगोली हाट में स्थित है। यह महिषासुर मर्दिनी का सिद्धपीठ है। चलिए अब उत्तराखंड के संगीत, कला व लोकगीत के बारे में जानें। सबसे पहले खुदेड़, यह विरह विवाह गीत है, ठीक है। खुदेड़ यह विवाहित महिलाओं द्वारा मायके की याद में गाने वाला, गाए जाने वाला गीत है, ठीक है। इसे विरह गीत भी कहते हैं, ठीक है। होली गीत, यह होली गीत या होली या बसंत के आगमन के समय गाया जाता है, ठीक। अगला है तो बारहमासी या बारहमासा, इसमें बारह महीने के लक्षणों का वर्णन किया जाता है, ठीक। उत्तराखंड के प्रसिद्ध लोक नृत्य चोफला गीत, यह एक प्रकार का प्रेम गीत है जिसमें स्त्री सौंदर्य के वर्णन के साथ सा, साथ ही चारों प्रकार के कामनाएँ, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष समाहित होते हैं, ठीक। अगला है आपका कुलाचार या बिरुदावली गीत। ये राज्य में ओजी जाति के लोग द्वारा अपने ब्राह्मण क्षत्रिय यजमान के ब्याही हुई कन्याओं के घर जाकर इन गीतों को गाते हैं और ओजी लोग अपने यजमान के यजमान और उनकी जाति वंश का गुणगान करते हैं। यानी ये अपने यजमान के ब्याही लड़की के घर जाते हैं और वहाँ पर उनके गुणगान या उनके कार्य वखान को गीत के रूप में बताते हैं, ठीक है। चौमासा गीत, यह यह गीत ऋतु में गाए जाते हैं, माफ कीजिए, यह वर्षा ऋतु में गाए जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक हो गया मेरे से बोलने। आगे देखिए, जागर गीत, ये लोक गाथाएँ जिनका संबंध पौराणिक व्यक्तियों या देवताओं से होता है, जागर कहलाते हैं। ये किसी धार्मिक अनुष्ठान, तंत्र मंत्र, पूजा आदि के समय देवताओं या पौराणिक व्यक्तियों के आह्वान या सम्मान में गाए जाते हैं। जोड़ा गीत कुमाऊं क्षेत्र में माघ महीने में गाया जाता है। यह एक प्रमुख समूह नृत्य गीत है, ठीक है। जोड़ा गीत कैसा नृत्य है? तो ये समूह नृत्य गीत है, ठीक है। हुड़की बोल या हुड़का या हुड़की या हुड़की बोल या हुड़का बोल भी बोलते हैं इसे। कुमाऊं क्षेत्र में यह कृषि संबंधी गीत है। हुड़की बोल का अर्थ है हुड़के के साथ किया जाने वाला श्रम। प्रमुख गायक विशेष वेशभूषा के साथ इस वाद्य पर थाप देते हुए गीत की एक एक पंक्ति गाता है और जिसे खेत में काम करने वाले लोग लोगों द्वारा दोहराया जाता है, ठीक है। जो अक्सर यह कृषि या आपका कृषि प्रधान गीत। ऋतु गीत, अगर ऋतु गीत आते हैं तो देखो ऋतु गीत में होली, बासंती, चैती, चौमासा, बारहमासा, खुदेड़, फूलदेही, झुमेलो, माघ गीत, श्रावण गीत, लाली आदि ये समस्त ऋतु गीत है। ठीक, नृत्य गीत, इसमें देखो माघ गीत, तांदी, चाचर, चौफला, छोपती, थड़ैया, झोड़ा, बैर गीत, ये सब नृत्य गीत हैं। मांगल या संस्कार गीत, जन्म, छठी, नामकरण, चूड़ाकर्म, जनेऊ, विवाह आदि के संस्कार संस्कारों में यह गीत गाए जाते हैं। ठीक है, धार्मिक गीत, कृष्ण व पांडव संबंधी पौराणिक गाथाएं, स्थानीय देवताओं संबंधी जागर, संध्या गीत, प्रभात गीत, तंत्र मंत्र गीत, जादू टोना गीत, यक्षगान, भूत भैरव गीत, रखवाली आदि, ये सब धार्मिक गीत है। चाचरी गीत, यह कुमाऊं क्षेत्र का एक नृत्य गीत है। इसमें स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते हैं। ठीक है, चाचरी गीत में स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते हैं। भगनोल, कुमाऊं क्षेत्र में इस गीत में प्रेम की प्रधानता रहती है। यह गीत स्त्री को अपने मन में कल्पना करते हुए उसके मधुर एहसास में प्रेम द्वारा मेलों में हुड़की एवं नगाड़े के धुन पर नृत्य के साथ गाए जाते हैं। न्योली गीत, यह भी भगनोल की तरह कुमाऊं क्षेत्र का अनुभूति प्रधान गीत है। ठीक है, न्योली। बैर गीत कुमाऊं क्षेत्र का एक तर्क प्रधान नृत्य गीत है। प्रतियोगिताओं प्रतियोगिता के रूप में आयोजित किए जाने वाले इस नृत्य गीत के आयोजन में दो गायक तार्किक वाद विवाद को गीतात्मक रूप में प्रस्तुत करते हैं। चूरा गीत, यह लोकगीत वृद्ध भेड़ चरवाहों, भेड़ बकरी चरवाहों द्वारा युवा चरवाहों को कुछ सीख देने के लिए गाया जाता है। छोपती या छपेली गीत, विवाह या किसी उत्सव में स्त्री पुरुष गोलाकार की स्थिति में बैठकर प्रश्नोत्तर के रूप में गाते हैं। चलिए अब जानते हैं उत्तराखंड के जिलों के बारे में। ठीक, उत्तराखंड के जिले, उत्तराखंड में कुल तेरह जिले हैं, जिनमें से छह जिले कुमाऊं मंडल में है और सात जिले गढ़वाल मंडल में। पहला कुमाऊं के अल्मोड़ा जिला। अल्मोड़ा नगर उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं मंडल में स्थित है। यह समुद्र तल से 1646 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अल्मोड़ा की स्थापना राजा बालो कल्याण चंद ने पंद्रह में की थी। ठीक है, आपको 1560 आएगा, लेकिन जब तक कंप्लीट अपना बनाने तक अड़सठ आ गया था, लेकिन 1560 आना चाहिए, अड़सठ नहीं है। ठीक है, थोड़ा याद रखना, ध्यान रखना इसको। अल्मोड़ा कुमाऊं राज्य पर शासन कर, करने वाले चंदवंशी राजाओं की राजधानी थी। ठीक है, और तो ये अल्मोड़ा का छोटा सा मैप है, आप इसे भी देख लीजिए। आगे देखें, कुल क्षेत्रफल है तीन हजार एक सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर, कुल जनसंख्या है छह लाख बाईस हजार पाँच सौ छः, साक्षरता दर है सत्तर दशमलव एक दो, तहसीलों की संख्या बारह है, रानीखेत, माफ कीजिए, अल्मोड़ा, भिकियासैंण, रानीखेत, धौलछीना, स्याल्दे, जैंती, भनौली, द्वाराहाट, सोमेश्वर, चौखुटिया, सल्ट और लमगाड़ा। विकासखंड ग्यारह है, ताड़ीखेत, भिकियासैंण, लमगाड़ा, धौला देवी, स्याल्दे, भेसिया छाना, हवालाबाग, द्वाराहाट, ताकुला, चौखुटिया और सल्ट।
अल्मोड़ा की सीमा देखें तो आपका गढ़वाल, चमोली, बागेश्वर, गढ़वाल मतलब पौड़ी गढ़वाल, ठीक है, पिथौरागढ़, चंपावत, नैनीताल से लगता है, तो ये याद रखना। बागेश्वर उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं मंडल में स्थित समुद्र तल से इसकी औसत ऊंचाई 1004 मीटर और 3214 फीट है। बागेश्वर जिले की स्थापना 15 सितंबर उन्नीस सौ सतानवे को हुआ था। कुल क्षेत्रफल है 2246 वर्ग किमी। साक्षरता दर है अस्सी दशमलव जीरो एक प्रतिशत। कुल तहसील है छः, बागेश्वर, कपकोट, गरुड़, कांडा, दूनागिरी और नहीं दुनाकुरी और काफी गैर। ब्लॉक या विकास खंड की संख्या तीन है, बागेश्वर, कपकोट और गरुड़। देखिए इसकी सीमा देखते हैं, चमोली से लगती है और पूर्व में पिथौरागढ़ से और दक्षिण में अल्मोड़ा से, ठीक है। चमोली उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला। चमोली जिले की स्थापना 14 फरवरी 1960 को हुआ था, ठीक है। क्षेत्रफल के हिसाब से 8030 वर्ग किलोमीटर है और जनसंख्या के हिसाब से तीन लाख इक्यानबे हज़ार छः सौ पाँच। साक्षरता दर है बयासी दशमलव छः पाँच। तहसीलों की संख्या बारह है, चमोली, कर्णप्रयाग, जोशीमठ, थराली, पोखरी, गैरसैंण घाट आदि बद्री, जिलासू, नंदप्रयाग, देवल और नारायण बगड़। ब्लॉकों की संख्या नौ है, कर्णप्रयाग, जोशीमठ, थराली, गैरसैंण घाट, देवाल, दशोली, नारायण बगड़ और पोखरी, ठीक है। और इसकी सीमा देखें मैप में तो चाइना से लगती है और पश्चिम में उत्तरकाशी और रुद्रप्रयाग से, इधर पूर्व में पिथौरागढ़, बागेश्वर से, पौड़ी गढ़वाल से, अल्मोड़ा से, ठीक है। चंपावत, चंपावत जिले की स्थापना 15 सितंबर उन्नीस सौ सतानबे को हुई थी। यह समुद्र तल से 1615 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसका कुल क्षेत्रफल है सत्रह सौ छियासठ वर्ग किमी। कुल जनसंख्या है दो, दो लाख उनसाठ हजार छः सौ अड़तालीस। साक्षरता दर है उनासी दशमलव आठ तीन। तहसीलों की संख्या पाँच है, चंपावत, पाटी, पूर्णागिरी, लोहाघाट, बाराकोट। ब्लॉकों की संख्या भी चार है, चंपावत, लोहाघाट, बाराकोट और पाटी। तहसील पाँच, ब्लॉक चार। इसकी सीमा देखें मैप में तो पिथौरागढ़ से लगती है और इधर पे आपका पश्चिम अल्मोड़ा से लगती है, नैनीताल से लगती है, उधम सिंह नगर से लगती है, ठीक है, और इधर से नेपाल से लगती है। यहाँ पर थोड़ा ये मिस्टेक से इधर आपको ये चाइना लिखा दिख रहा है, लेकिन चाइना नहीं है, ठीक है, नेपाल से लगती है। अगला है देहरादून। देहरादून जिले की स्थापना 1870 को हुई थी और यह उत्तराखंड की राजधानी भी है, ठीक है। पहले इसको मैप में देखते हैं। देखो हिमाचल प्रदेश से लगती है इसकी सीमा और उत्तर प्रदेश से, हरिद्वार से, गढ़वाल यानी पौड़ी गढ़वाल से, टिहरी गढ़वाल से और उत्तरकाशी से, ठीक। और आपको यहाँ पर लगाऊं, ये जल सीमा से इधर पे हरियाणा से भी लगा हुआ है, लेकिन जल सीमा से लगा है, पोंटा साहिब के बाद यमुना नदी काटती है यहाँ पर, ठीक है। क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो तीन हज़ार अठासी वर्ग किमी है। जनसंख्या सोलह लाख छियानबे हज़ार छः सौ चौरानबे। तहसीलों की संख्या सात है। चकराता, विकासनगर, देहरादून, ऋषिकेश, त्यूनी, डोईवाला और कालसी। ब्लॉकों की संख्या छः है। चकराता, रायपुर, सासपुर, डोईवाला, कालसी और विकासनगर। अगला है हरिद्वार। हरिद्वार को देखें तो हरिद्वार जिले की स्थापना 28 दिसंबर 1988 को हुआ था, ठीक है, और तीन हज़ार एक सौ उनचालीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। क्षेत्र इसका पहले मैप देख लेते हैं हरिद्वार का। तो मैप में ये लगता है उत्तर प्रदेश से, देहरादून से, पौड़ी गढ़वाल से, ठीक है। आगे देखें इसमें क्षेत्रफल है दो हज़ार दो हज़ार तीन सौ साठ वर्ग किलोमीटर। कुल जनसंख्या है अट्ठारह लाख नब्बे हज़ार चार सौ बाईस बाईस, माफ कीजिए, चार सौ बाईस है, ठीक है। साक्षरता दर है तिहत्तर दशमलव चार तीन। तहसील संख्या पाँच है हरिद्वार, रुड़की, भगवानपुर, लक्सर और नारसन। ब्लॉकों की संख्या छः है, रुड़की, भगवानपुर, लक्सर, नारसन, बहादराबाद और खानपुर, ठीक। अगला नैनीताल जिले की स्थापना अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था। समुद्र तल से ये एक हज़ार नौ सौ अड़तीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मैप में देखें तो इसकी सीमा गढ़वाल से लगती है, उधम सिंह नगर से लगती है, ठीक है, और उत्तर प्रदेश से भी लगती है, अल्मोड़ा से लगती है और चंपावत से लगती है, ठीक, उधम सिंह नगर से नहीं लगती है। कुल क्षेत्रफल है चार हज़ार दो सौ इक्यावन वर्ग किमी। कुल जनसंख्या है नौ लाख चौवन हज़ार छः सौ पाँच। साक्षरता दर है तिरासी दशमलव आठ आठ। तहसील नौ है नैनीताल, हल्द्वानी, रामनगर, धारी, कोशिया कुटौली, बेताल घाट, लालकुआ, काला ढूंगी और ओखलकांडा। ब्लॉक की संख्या है आठ, हल्द्वानी, भीमताल, राम, रामगढ़, कोटाबाग, रामनगर, बेताल घाट, ओखलकांडा, धारी। मतलब पौड़ी गढ़वाल की स्थापना 1840 में हुआ था, ठीक है, अंग्रेजों ने किया था इसको। तो इसकी सीमा लगती है देहरादून से, टिहरी से, रुद्रप्रयाग से, चमोली से, अल्मोड़ा से, नैनीताल से और उत्तर प्रदेश से और साथ ही हरिद्वार से, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो हमारे जिलों से टच होने वाला राज्य जिला यही पौड़ी गढ़वाल है। क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो पाँच हज़ार दो सौ तीस वर्ग किमी है। कुल जनसंख्या छः लाख सतासी हज़ार दो सौ इकहत्तर। साक्षरता दर बयासी दशमलव जीरो दो। कुल तहसील तेरह है, पौड़ी, श्रीनगर, थलीसैंण, कोटद्वार, धूमाकोट, लैंसडाउन, यमकेश्वर, चौपटाखाल, चाकीसैंण, सतपुली, जाखणी खाल और रिखणी खाल, बीरों खाल। ब्लॉकों की संख्या पंद्रह है। कलजी खाल, पौड़ी, थलीसैंण, पाबो, रिखणी खाल, बीरों खाल, दुगड्डा, लैंसडाउन, कोट, द्वारी खाल, यमकेश्वर, पोखड़ा, नैनीडाड़ा, खिरसू, पाणाखेत, ठीक है। ये जगह भी याद रखना, इसमें सिर्फ जनसंख्या के आंकड़े गलत हैं, हो सकते हैं, लेकिन और सब आंकड़े क्लियर हैं क्योंकि जनसंख्या कम ज़्यादा होती रहती है, ठीक है। अगला है पिथौरागढ़ की स्थापना 24 फरवरी 1960 को हुआ था। पिथौरागढ़ का पुराना नाम सोर घाटी है। सोर शब्द का अर्थ होता है सरोवर। यहाँ पर माना जाता है कि पहले इस घाटी में सात सरोवर थे। ये समुद्र तल से सोलह सौ पचानवे मीटर की ऊंचाई पर है। इसकी सीमा देखो तो चमोली से लगती है, चाइना और नेपाल दो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। पश्चिम में बागेश्वर से लगता है और अल्मोड़ा से लगता है और चंपावत से, ठीक। कुल साक्षरता आप कीजिए, क्षेत्रफल है सात सात हज़ार नब्बे वर्ग किलोमीटर, कुल जनसंख्या चार लाख तिरासी हज़ार चार सौ चालीस, साक्षरता दर बयासी दशमलव दो पाँच, कुल तहसीलों की संख्या बारह है। पिथौरागढ़, धारचूला, मुनस्यारी, डीडीहाट, कनाली, छीना, बेरीनाग, बंगापानी, गणई, गंगोली हाट, देवल थल, गंगोली हाट, थल और तेजम। ब्लॉकों की संख्या आठ है। मुनस्यारी, धारचूला, बेरीनाग, डीडी हाट, कनाली छीना, गंगोली हाट, पिथौरागढ़ और मुनाकोट। दसवां जिला हमारा रुद्रप्रयाग, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतानबे को हुआ था, ठीक, सत्रह सितंबर उन्नीस सौ सतानबे को। रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है। इसको देखें हम लोग मैप में तो उत्तर, ये टिहरी से इसकी सीमा लगती है और उत्तरकाशी से लगती है ऊपर और चमोली से नीचे गढ़वाल, गढ़वाल मतलब पौड़ी से, ठीक है। क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो उन्नीस सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है और कुल जनसंख्या है दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ चौरासी पिचासी। साक्षरता दर इक्यासी दशमलव तीन जीरो है। तहसील चार, उखीमठ, जखोली, रुद्रप्रयाग, बटुकेश्वर और ब्लॉकों की संख्या तीन है, उखीमठ, अगस्त्य मुनि और जखोली। टिहरी गढ़वाल एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को यह जिला बना था। इसकी सीमा लगती है उत्तरकाशी से, रुद्रप्रयाग से, देहरादून से और पौड़ी गढ़वाल से, ठीक है। क्षेत्रफल के हिसाब से तीन हजार छह सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर, कुल जनसंख्या छह लाख अठारह हजार नौ सौ इकतीस, साक्षरता दर छिहत्तर दशमलव तीन छः प्रतिशत। बारह तहसील है, टिहरी, नरेंद्र नगर, प्रतापनगर, देवप्रयाग, घनसाली, जाखणीधार, धनौल्टी, कंडी सौण, गजा, नैनबाग, कीर्तिनगर और बालगंगा। ब्लॉकों की संख्या दस है, टिहरी, चंपा, प्रतापनगर, जौनपुर, नरेंद्र नगर, देवप्रयाग, कीर्तिनगर, घनसाली, जाखणीधार और धौलधार। उधम सिंह नगर। अगला आता है हमारा बारहवां जिला, तो ये इसकी स्थापना होता उन्नीस सौ पचानवे में, ठीक है। सितंबर अक्टूबर का महीना है, इसका थोड़ा सा डेट और महीना क्लियर नहीं है तो उन्नीस सौ पचानवे याद रखना। इसकी सीमा लगती है नैनीताल से, चंपावत से और पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश से, ठीक है। दो हज़ार पाँच सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर है। ये हमारा तराई यानी मैदानी जिला है।
सोलह हजार, माफ़ कीजिए, सोलह लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ दो यहाँ की जनसंख्या है। साक्षरता दर तिहत्तर दशमलव एक जीरो है। तहसील आठ है, काशीपुर, गदरपुर, जसपुर, खटीमा, किच्छा, सितारगंज, बाजपुर और रुद्रपुर। ब्लॉकों की संख्या है सात, जसपुर, खटीमा, सितारगंज, काशीपुर, रुद्रपुर, बाजपुर और गदरपुर। तेरहवां जिला उत्तरकाशी, चौबीस फरवरी 1960 को स्थापना हुआ था। इसकी सीमा हिमाचल प्रदेश से लगती है, चाइना से लगती है, चमोली से, रुद्रप्रयाग, टिहरी गढ़वाल और देहरादून से। ठीक है, कुल क्षेत्रफल देखा जाए तो आठ हज़ार सोलह वर्ग किमी है। कुल जनसंख्या तीन लाख तीस हज़ार नब्बे। साक्षरता दर है पिछहत्तर दशमलव आठ एक प्रतिशत। कुल तहसील हैं छः, भटवाड़ी, डुंडा, पुरोला, मोरी, चिन्याली, सौण और बड़कोट। ब्लॉकों की संख्या छः है, भटवाड़ी, डुंडा, पुरोला, मोरी, चिन्याली, सौण और नौगांव। ठीक, तो साथियों आज का क्लास यहीं पे ओवर होता है। कल दो इसी के आगे का पढ़ाएंगे। ठीक है, पांचवा पार्ट फिर आएगा। तब तक के लिए गुड लक, पढ़ते रहिए। आज थोड़ा लंबा हो गया लेकिन ज़रूरी है कि हमें पढ़ना तो है ही। ठीक है, हैव ए नाइस डे, आपका दिन शुभ हो, मेहनत करते रहिए।